हेलो इस्टुडेंट्स गूड मॉर्निंग कैसे आप CLC के इस ओनलाइन प्लेटफॉर्म पर और मेरी शिराज यादव मेरी क्लास में आप सभी का स्वागत है और आज हम लेक्चर 3 की बात करेंगी जैसा कि आपको याद है कि हम प्रिविएस लेक्चर में क्या पढ़े थे उसका कोर्रिलेशन कर रहे हैं आपर कि क्या हम आगे किस तरीके से रिलेट करके आगे पढ़ें तो उसको ध्यान से समझें लेक्चर नमर थ्री और लास्ट क्लास में जैसा मुझे याद है मैंने यह बाते बताई थी आपको की आपनिंग्स यदि एक्टरनल नॉस्टिल में दो आपनिंग है तो उसे बोलते हैं डाई राइनस कंडिशन और यह रैस्पिरेटरी पैसेज के बारे में बात कर रहे थे कि एर एक्टरनल नॉस्टिल से नेजल चेंबर में नेजल चेंबर से इंटरनल नेर में इंटरनल नेर से नेजो फैरिंग्स में फिर ग्लोटेस देन लेरिंग्स ट्रेकिया और ऐसे होती हुई फाइनली कहां पर पहुँचेगी इस एलियोला ड़ी यदि मैं इसको कंपेर क करूं तो जो रेड कलर में लिखा हुआ है ऐल्यूलर डक्ट एट्रियम ऐल्यूलर शेक एंड एल्यूलाई यह जो है इसको बोलते हैं एक्षेंज या रेस्पिरेटरी पार्ट या सवसन बाल जहां पर गैसों का आधान परदान होगा हमारी बोड़ी के अंदर कारबंडा यूक्साइड टॉक्सिक है आमफुल है विशेली है तो उसे हमें भार निकालना पड़ेगा और बदले में वहां पर चैल्लर रेस्पिरेशन के लिए ऑक्सिजन देना पड़ेगा तो ऐसे में यह जो पार्ट है एल्यूलर डक्ट एट्रियम ऐल्यूलर सेक और यह वाला पार्ट है एक्षेंजिंग प प्रोंकाई तर्शी ब्रोंकाई एंड ब्रॉंक्योल यह जो एरिया जो ब्लैक में और डाउन है यह वाला पार्ट यह है कंडक्टिंग पार्ट कंडक्टिंग पार्ट अर इस ही को बोलते है कि GUY थे अधना मैं क्या डिफ्रेंश है में दोनों में डिफ्रेंश को समझने के लिए हमें एक टेबुलर फर्म में स्टडी करें एक टेबल की फरम में स्ट्डी करते हैं जैसा कि मैं आपको औरेली बताऊं पहले, कि दौनों में major difference क्या है? जो conducting part है, वो air का conduction करता है, समभेन करता है, air को conducting करने का काम कर रहा है, अंदर ले जाने का काम कर रहा है, पहला काम में दूसरा बाहर से जो भी एयर आरी है उस एयर को किलियर करने का क्या खर क्या ठोसे ऐर के ढंदर कोई भी ढस्ट पार्टिकल है तो हमारे नैजल cember के अंदर है ये पॉसस्टपार्टिकल को ट्रप कर लिया थर्ड पहर्त अ कि तीसे काम किया तीसे काम ए कि जोभी ओर यह आर्दर या मौेस्ट कणडिशन प्रोवाइड करना है या चोथा काम किया चोभी है साथ हमारी बोड़ी के अंदर जा रही है को श्याइर का temperature हमारी बोड़ी temperature दक लेए जारा तो चारा फंक्शन के लिए रहा है तो पहले इस कंडुक्टिंग पार्ट के चारा फंक्शन देख लेते हैं झारा फंक्शन के लेते हैं झाल झाल पहला फंक्शन क्या बता है इट कंड़क्ट दा एर कहां से कहां तक अट्मोस्फियर से एट्मोस्फियर से एर को लंग्स तक लाने का काम करेगा सेकिंड क्लियर दा एर इट मिन्स ये क्या करेगा रिमूव दा डस्ट पार्टिकल जो मिट्टी के कंड होंगे उनको रिमूव करने का काम करेगा थर्ड एर को मॉइस्ट या आर्दर करने का काम करेगा एंड मेंटेन अदी टेम्परेचर ओफ एर अप टू बोड़ी प्रेचर एर को कंडिश्ट का सम्वेन करने का काम कर रहा है उस एर को साफ करने का काम कर रहा है मिन डस्ट पार्टिकल को रिमूव करेगा फिल्टर नहीं कर रहा है एर को लेकिन उसके डस्ट पार्टिकल को रिमूव करेगा मॉइस्ट दा एर एर को आर्दर या एर में नमी लाने का काम करेगा मेंटेन दा टेम्परेचर ओफ एर अप टू दा बोड़ी टेम्परेचर बाहर से कैसी एर रही है उसको हमारी बोड़ी टेम्परेचर मेंटेन करने का काम करेगा यह सब किसके भाग है कंडेक्टिंग और कंडेक्टिंग पार्ट याद हो तो आपको कहां से कहां तक है एक्स्टर्नल नॉस्ट्रिल से लेकर ब्रॉंक्योल रीजन दूसा पार्ट कौन से है एक्सेंजिंग पार्ट एक्सेंग पार्ट एक्सेंग पार्ट कौन से एक्सेंग पार्ट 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 एक्सें एक्षेंजिंग पार्ट में विशेश परकार की चप्टी कोशिकाई पाई जाती है और वो चप्टी कोशिकाई जो है फ्लेट सेल्स चप्टी कोशिकाई पाई जाती है और वो जो फ्लेट सेल्स है वो दो परकार की है टाइप वन टाइप वन को न्यूमो साइट भी खहा जाता है टाइप टू को न्यूमो साइट सेकंड भी खहा जाता है यह टाइप वन न्यूमो साइट फर्स जो है यह गासों के आदान परदान के लिए है इच मींस गैसेज एक्सचेंज के लिए प्राइमरी फॉर्म में गैस के आदान परदान या गैसी एक्सचेंज के लिए जबकि न्यूमो साइट सेकंड जो है यह रिलीज करेगी लैसितिन जो एक फॉस्पोल लिपिड है जिसे डीपी सीसी भी कहा जाता है यह रियली में एक सर्फेक्टिंट का काम करता है तो यहां पर सर्फेक्टिंट का काम है हमारी एल्यूलाई है कुछ इस तरीके से एल्यूलाई है इस एल्यूलाई में एक फंक्शन तो क्या होना चाहिए गैसे सेक्षिंट और दूसरा फंक्शन क्या होना चाहिए कि इसका सर्फेस टेंशन कम होना चाहिए ताकि एल्यूलाई ब्रस्ट ना कर जाए फट नहीं जाए तो यह सर्फेस टेंट क्या करता है surface tension को कम करते है इस exchanging part का measure role क्या है एक तो gaseous exchange type 1 cell काम करेंगे दूसरी type 2 cell क्या करेंगी phospholipid release करेंगी जो स्टेंशन को lower करने का काम आप दोनों में अंतर देख सकते हैं कि कंड़क्टिंग पार्ट का रोल क्या था एक्चेंजिंग पार्ट का रोल क्या है आगे चलके मैं डिसकस करूँगा कि हम बोडी के अंदर जितनी एर जा रही है जा पल टाइडल वोल्यूम होता है उसमें 500 ml एर गई तो एक्चेंजिंग के पास में 500 नहीं तो जो पार्ट कंड़क्टिंग पार्ट में रह गया और वापस आ गया वो पार्ट आगे चलके डेड वोल्यूम या मृत आए जा और जो पार्ट यहां पर आ गया उसको क्या बोलेंगे एल्यूलर वेंटिलेशन लगबग 500 ml का 350 ml यहां पर आ जाता है 300 ml इस कंड़क्टिंग पार्ट में रह गया तो यह डेड वोल्यूम हो जाएगा और यहां पर आते आते एल्यूलर वेंटिलेशन का फंक्शन वोल्यूम हो जाएगा क्लियर है तो अभी तक जो मैंने बाते की वो कंड़क्टिंग पार्ट और दूसरा पार्ट एक्शेंजिंग पार्ट उन दोनों में डिफ्रेंस करने की और आगे चाहिए कॉप है कि अगया कि अगया कि देखे बीटा बार आपको यारा चाहिए कि हम कौन से चैप्टर की बात कर रहे हैं ब्रीफिंग एंड एक्शेंज और गैसेज की बात कर रहे हैं लिए और के तो ब्रिफिंग और एक्सेंज अरwaitis में हमें रैस्पारेशन के स्टेप्स भी पता होना चाहिए कि रैस्पारेशन के कॉंकॉंसफे स्टेप्स होता है हम जरह हम यह देखते हैं कि रैस्पार पिस्टेप्स सवसन के कौन-कौन से चाहँ दिरी-दिरी हम एक-एक स्टेप में आगे भढ़ेंगे है तो जैसे कि मैंने प्रिविएस क्लास में डिसकस किया था कि किसी भी निट्रियंट मोलिक्यूल का औक्सिडिशन करना है तो उसके लिए ऑक्सिजन की रिक्पायरमेंट भी होती है और कई बार नहों तो इस बेसिस पर मैंने बताया था एरोबिक रेस्पिरेशन और एन एरोबिक वाइभी वाइभी एस अवसन और हम यहां पर बात कर रहे हैं कि किसी भी सैल को न्यूट्रियंट मॉलिक्वल को यदि ऑक्सिडाइज करना है तो उसे ऑक्सिजन साहिए तो फाइनल काम क्या है उससेल का ओक्सिजन को कंजियूम करके इसका कैटाबॉलिक साहिए तो मैं कह सकता हूँ यह लास्ट स्टेप जो है यह कुन सा है कैटाबॉलिक रियेक्शन और कैटाबॉलिक रियेक्शन जो होगी तो कैसे पॉसिबल होगी C6 है, S12 है, O6 प्लस O2 तो फाइनली क्या प्रोड्यूस करेगा CO2 प्लस H2O प्लस एनर्जी जो हमारी बोडी के लिए यह क्या है टॉक्सिक इसे बोडी से भार निकाल और यह कैटाबॉलिक रियेक्शन जो अपची अभिकिरिया है इस रियेक्शन को हम साइन्टिफिक नेम देते हैं जिसे बोलते हैं सेलूलर रेस्पिरेशन या इसी का नाम दे दिया कॉसिक की है सवसन कहने का मतलब इसको ब्रेकड़ाउन करना है तो ऑक्सिजन को यहां पड़ेगा यहां तक कैसे आए उसके लिए हमें ऑक्सिजन लाना पड़ेगा तो इसका फास्ट स्टेप क्या है ब्रेथिंग जैसे हम बोल रहें समवातन या इसी का नाम है पल्मानरी वेंटिलेशन या फुफुश्य समवातन ब्रेथिंग सिंप्ली मीन्स एट्मोस्फिक फ्रेश एयर को इन करना और बोडी के अंदर कार्बन डाय उक्साइड रिच एयर जो बनी है एलूलाई के अंदर उसको बाहर निकल ब्रीथ इन और ब्रीथ आउट तो हमारे पास ब्रीथ इन करने पर ऑक्सिजन आ गया है कहां तक पहुंच गी एलूलाई तक अब एलूलाई से हमें कहां ले जाना उसको ब्लड में तो मैं कह सकता हूं डिफ्यूजन बिट्विन एलूलाई एंड ब्लड मिन्स यहां पर इस कूपी का और रक्त के बीच में क्या होगा विच्छ से कि यहां से एर forwards इसको का से ब्लड में चली जा अ और ब्लड में चलेगी ब्लड की अंदर क्या है और बीच ब्लड के अंदर क्या है डवलु. देट्ली ब्लंड के अंदर का प्लाजमा क्च मैं से और डिषी एक कारियर जो ऑक्सिजन और carbon dioxide दोनों को carrier के रूप में काम करेगे इसका मरलब अब blood से उसको क्या करना में transport of gases transport of gases means गैसों का परिविन और जैसे ही गैस ब्लेड में जा रही है अब कौन से लेवल पर पहुंच गे टीश्यू के पास टीश्यू के पास पहुंच गे तो फिर वापस क्या करना पढ़ेगा में गैसे डिफूजन बित्विन ब्लड एंड टीश्यू इंस यहां पर भी क्या करना पढ़ रहा है यहां पर और तू और और शीओ तू अगरें हूंच तो रेस्पिरेशिन या सवसन के जो इस्टेप मैंने बताया था आपको फर्स्ट लेक्चर में कि रेस्पिरेशन एक वास्ट और एक बड़ी टर्मिनोलोजी है और उसका एक छोटा सा सेग्मेंट के है ब्रीथिंग देख सकते हैं आप ब्रीथिंग पल्मोनी वेंटिलेशन दफस्ट इस्टेप डिफूजन बिट्विन एलूलाई एंड ब्लड गैसों का आधान परदान या विश्ण किसके बीच में एलूलाई और ब्लड के बीच में ट्रांस्पोर्ट ऑफ गैसे गैसों का प्रिवेन डि डिफिट्क्ति आर ने एंटन देप्स अड्सप्रेशन में रूलाईंट के डिफ इस रिफ्लिपस्ट में लडर स्वेट। कि अब फुलिए यहां तक सभी चीज़े क्लियर हैं इस इसमें कुछ इंपोर्टेंट असपेक्ट में इस्टोलोजी या ओत्की के बारे में में भी हम छोटे से पार्ट के स्टडी कर लेते हैं जहां से क्यों सन पूछे जाते हैं नेजल चैंबर या नासा कॉस्ट और इस नासा कॉस्ट में तीन अलग अलग पार्ट है वन इस वेस्टिबूल पार्ट जो सबसे आउटर पार्ट अधर वन इस रेस्पिरेटरी पार्ट लास्ट वन इस अलग फैक्टिटरी पार्ट Vestibual respiratory Olfactory part, इन में यहां पर देखा जाए तो एक Olfactory part में Neurosensory Epithelium प्रजेंट होती है जिसे बोलते है Olfactory यह यह पैसे नियुरो सेंसरी एपिथीलियम जो है दिखू वर्ड इंडिगेट कर रहा है सेंसेशन का काम भी करेगा नर्व इनर्वेटेड भी है जहां पर नियूरोन और सेंसेशन दोनों का काम हो रहा है इसका मतलब है हमारी बोडी में यह कोई ने कोई सेंस को लेकर हमारे ब्रेन तक लेकर जाएगी और वह सेंस है इसमेल का सूंगने का कोई भी चीज हम इसमेल करते हैं कोई भी चीज हम टेस्ट करते हैं दोनों की बात कर रहा हूं मैं इसमेल की और टेस्ट किसी भी मॉलिक्यूल को टेस्ट और स्मेल तब तक नहीं किया जा सकता जब तक उसे डिजॉल नहीं कर सकते किसी लिक्विड के अंदर और हम यदि डिजॉल कर दिये उसके बाद में हमारे ब्रेन के पास उसका सेंसर कि आपने कई बार देखा होगा जुखाम लग जाती है म्यूकस वगेरा जमा हो जाता है तो उस म्यूकस की वज़े से कि मेट्रियल प्रॉपर डिजॉल नहीं हो पाता है इसलिए हमें स्मेल नहीं आपाती है कि ऐसे में यह नियूरो सेंस्री एपिथीलियम सिंडेडियन मेंब्रेन ओल्फेक्ट्री एपिथीलियम कि इसमेल में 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 रोल अड़ा करते हैं इसी तरीके से आप से पूछ लिए रेस्पिरेटरी पार्ट में कॉन्सा हो इसमें आभासी इस्तरित सिलिएटीड कोलम्नर एपिथीलियम यह सूडो स्टेटीफाइड कैसी दिखाई देगी आभासी इस्तरित क्यों बोल रहे हैं क्योंकि यहां इस तरीके से होती हैं कोलम्नर सेल्स हैं लेकिन यह basement membrane और यहाँ पर कुछ छोटी cell भी है तो long cell और small cell दोनों cell present है इसलिए ऐसा दिखाई देता है कि यह multi-layered है this is basement membrane और यह columnar cell है यह long cell है और यह इस्तिरित दिखाई देती है इसलिए इसको नाम के दिया गए प्रफिट्री देता है pseudo stratified abasi strit ciliated columnar epithelium means of cloud तक यहाँ पर पाया जाए क्लिए रहे हैं तक not करें से next discuss कर रहा हूं मैं जैसे कि आपको introduction में मैंने बताया था इंट्रोड़क्शन में हम respiratory organ और mechanism of breathing की बात करेंगे तो हमने respiratory organs के बारे में पड़ा mechanism of breathing में जाने से पहले हमें air tight chamber या cage के बारे में ग्यान होना है जिस chamber में आप बैठे हुए हैं आप अपने कमरे में बैठे हुए हैं तो आप अपने चारों तरफ देखें तो एक फर्स है दो पार्षू भाग है एक अगा कि इस तरिके से आपको च्हे अलग-अलग स्थय दिखाई दे रही है दो साइड की दो आगे पिछे की ऊपर नेचे तो यह एक केज है एक पिंजणी की तरह काम कर रहा है इसी तरीकिशे आपारी बोडी में भी है ये पार्ट, ये पार्ट, साइड का पार्ट, ये पार्ट और ये पार्ट और इसके बीच में जो लोकेटिड है वो क्या है थोरसिक पार्ट और उसी को बोल रहे हैं थोरसिक केज या थोरसिक केज या थोरसिक विक्सिय पिंजरा हुआ मैंने बताया कौन-कौन पर्फेस होनी जाने चाहिए दोनाच चाहिए थार्फेस होनाच और लेट्टलेंड मैं कह सक्ठाऊँ दोर्सल पाइट होना ची वेंटल पाइट होना ची जिसे हम बोल रहे हैं अधर बाग और यसे बोल रहे हम प्रस्ट बाग लेटल पाइट होना ची जिसे हम बोल रहे हैं प्रस्ट बाग एंटीर पाइट होना चाहिए जिसे हम बोल रहे हैं अगर भाग पॉस्टिरियर पाइट होना ची जिसे बोल रहे हैं किसी भी थोरे सी केज को कंपोज करने के लिए यह सारे भाग होने चाहिए डॉल रहे हैं वेंटल लेटल एंटीरियर और प्रस्ट बाग अधर बाग पार्स बाग अगर और पस भाग केज में थोरे सी केज में यह भाग है एंटीरियर और यह पॉस्टिरियर डॉर्सल पीछे का बाग है अगे का बाग वेंटल है और साइड का पार्ट तो मैं करता हूं डॉर्सल पार्ट कौन बनाएगा वर्टीब्रल कोलम का सेरुक दंड जो होता है वो बनाएगा और वर्टीब्रल कोलम में तो सभी हैं थोर्स श्कम पॉटीब्र में होटेज़ वर्टीब्र हिंर मैं सेकरल है तो केवल थोर्सिक पार्ट क्यों थोरश की की बाद कर आदे अ है विंडल पार्ट कोन अ का इस ट्र्नम चाे पुरोस्थि एक चु technology सामने यहां कि ताईra लगाई जाती हिए वहाँ पर लेटरल भाग कौन बनाएगा रिब्स जैसा कि आपको पता होगा हमारे अंदर बारा जोड़ी पसलिया पाई जाती है और तेरवी जोड़ी यदी परजेंटर तो उसे गोरिला रिब्स बोलते हैं लेकिन हम जनरल बात करें तो बारा जोड़ी पाई जाती है जिसमें से वन से लेकर सेवन पेयर जो वर्टीब्रल कोलम और इस्टरनम दोनों से अटेच होती है इसलिए इनको बोलते हैं ट्रू रिब्स anterior part anterior part neck region and clavicle clavicle collar bone को बोला जाता है and posterior part posterior part यहां पर को न है इस विक्स ये पिंजरा के हमें सारे भाग पता लगे एंटिरियर पॉस्टिरियर डॉर्सल वेंटरल और लेटरल भाग और ये सब जो इस्ट्रेक्चर कंपोज करेंगे तो ये पिंजरे की बात क्यों कर रहे हैं हमें ब्रीटिंग मेकनिजम के लिए वोल्यूम और प्रेशर की बात करनी पड़ेगी और वोल्यूम और प्रेशर आपको पता है एक दुस्ट्रे के इनवर्सली परपर्शन होते हैं एक दुस्ट्रे के व्योत करमानुपाती होते हैं लोवर, लेटरल, एंटिरियर, पॉस्टिरियर, ये सभी सर्फेस यदी परजेंट हैं, तो इस कमरे के अंदर एक वोल्यूम जन्री टोब है, तो सबसे पहले हम ये सभी सर्फेस बना कर देखते हैं, कैसी दिखाए देखें, लेट सी, खातर सी, प्लाए हादुने हैं, वे में में पशी delivered के पक्योंट हैं, ये समय हम एक वोलोब हैं, बहुती हैं, बहुती हैं, वोलोब हैं, वोलोब हैं, रजब हैं, िसक्यों कैसे पहएं हैं, झाल खातर भी सर्फेस बना कर दोट यह पॉस्टिरियर एंड है और इस पॉस्टिरियर एंड को हम क्या करें डाइफ्राम तनुपट्ट यह इसका एंटिरियर एंड है जिसे हम बोल रहे हैं नेक रिजन यह क्लेविकल यह इसका पार्शों भाग है जो पार्शों भाग है वो कौन बना रहा है विब्स यह इसका एंटिरियर भाग है जो और यह पॉस्टिरियर यह पार्शों यह वाला जो पार्ट होगा यह कुन सा है वेंट्रल यह अधर भाग है और इसी के बैक साइड में देखा जाए तो यह डोटेड लाइन से जो मश्यों कर रहा हूं यह है वर्टिब्रल कॉलम या कसे रुप्धन एंटिरियर पॉस्टिरियर लेटरल डॉर्शल और वेंट्रल तो यह जो डोटेड लाइन से मैंने दिखा है डॉर्शल पार्ट है जो कंटिन्यूस लाइन ब्लेक से दिखा है यह इस्टनम यावरोस्ति वाला पार्ट है तो यह जो आपको दिखाई दे रहा है यह एक कंप्लीट थोरसिक केज है कि अब इस थोरसिक केज में मैं बार-बार एक्सिस के बारे में चैंज होने के बारे में बात करेंगा मैं कहूं एंटिरियर और पॉस्टिरियर तो यह एंटिरियर हो गया यह पॉस्टिर हो गया इस एक्सिस में चैंज करेगा उसके लिए यहां पर इस डाइफ्राम के पास स्पेसिफिक मसल्स है जिनें बोलते हैं डाइफ्राम मसल रेडियल मसल या फ्रेनिक मसल इस पेसिफिक मसल फाइबर या पेशी तंतु पाए जाते हैं जो इस एंटिरियर पॉस्टिरियर एक्सिस में चैंज होगा यह डाइफ्राम इस तरीके से डॉम सेप में गुंबदा कार यह नीचे चला जाए तो हमें स्पेस मिल जाएगा वोल्यूम बढ़ जाएगा इसको र रेडियल मुसल फ्रेमिक मसली या डाक्राम मसल ostat tap सै tumor अब हमें एंटिधियर पॉस्टिम हो गया अब डॉर शर्वेटल में चैंज करना है डॉर्श लेंटल के बीच में चैंज करने के लिए यहां पर मसल्स पर सिंट है कि तो रिप्स के बीच में जो मसल है उनको बोलते है अंतर पार्श्विक पसल जो यहां पर है इंटर कोस्टल मसल जो है अंतर पार्श्विक पेशियां जो है वो रिप्स के बीच में है जो डॉर्सल और वेंटल अक्सिस में चेंज करने का काम करेंग कि अधिक बिटा आज इस क्लास में मेंने क्या-क्या बाते की आपसे इस क्लास मैंने बाते की कि किस तरीके रइस्पिलेटरी पार्ट के इनके कंदक्टिंग पार्ट से डिफर है मैंने pneumocyte 1st और pneumocyte 2nd की बाते की pneumocyte 1st का रोल क्या था ऐसे सक्षेंज, pneumocyte 2nd का रोल क्या था surfactant phospholipid lecithin रिलीज करना जो surface tension को कम करेगा जिससे कूपी का ये छती ग्रस्त होने से बच जाएंगे उसके बाद क्या बाते की different steps of respiration और different step में हमने क्या क्या बाते की कैसे air को अंदर ले जाए जाए तो first step था pulmonary ventilation या breathing, breathe in और breathe out air तो fresh air को हमने इन लिया और CO2 rich air को हमने बाहर निकाल लिया फैली step second step उस alluli से उन gases को diffusion की दुवारा by simple diffusion की दुवारा हमने high concentration से low concentration की तरफ उनको क्या करवा दिया move करवा दिया तो मैंने बताए diffusion between alluli and blood blood में कैरियर आयन की फॉर्म में RBC प्रजेंट है RBC और करना ज्यादा है कि टीशू तक ले जाएगा इट मिन्स ट्रांस्पोर्ट ऑफ गैसे जैसे टीशू के पास पहुंच गए अब टीशू के पास पहुंचने के बाद में उसको क्या करेगी लेगी तो तो सेल लेने के लिए वहाँ पर वापस डिफ्यूजन होगा डिफ्यूजन बिट्विन ब्लड एंड टीशू ऑक्षिजन कहां पहुंच गी सेल के पास में सेल ने क्या कर लिया उसको कि उसके बाद मैंने भात है कि नैजल एंबर की अंदर इस्टलोजी क्या क्या है तो नैजल चमबर में क्यूत्ली पार्ट एक एक उल्फैक्टरी पांट है तो नैजल जेमबर के अंदर जो बँचाएट्रिंग सब्सक्का उस ज दोरहिं या सकेस्सी और थोड़ाया के अलगवभाई विक्सज्जरा की अलगवभाघ मताया कि कौन्सा कौन को कौन सा बंटल भाग काूसा लेटल भाग या radial muscle काम करती है जबकि डॉर्सल और वेंटल एक्सिस में चेंज करने के लिए intercostal muscles काम करेंगे विभीन परकार की यह जो पेसियां है यह breathing में में तो प्यारे बच्चो अगली क्लास में हम इस topic का अगला content discuss करेंगे जिसे बोलते हैं mechanism of breathing बहुत अच्छा topic है जहां से क्योशन पूछे जाते हैं